ये जो आप जो झील देख रहे हैं, ये विदेशी पक्षियों का चंपारण में सबसे बड़ा जो आश्रय गृह है ये, जहाँ पर हजारों किलोमीटर से उड़कर जो पंछी हैं साइबेरिया से, फिर से अफ्रीका से भी, वो आते हैं और यहाँ पर अपना प्रजनन करते हैं, अपने जीवन के पाँच से छः महीने बिताते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेश पुरी। अभी हम हैं पूर्वी चंपारण के सरोत्तर झील में। आपको बताते चले छः किलोमीटर का ये रेडियस है पूरे झील का ये, और सालों भर रहने वाला ये चंपारण का सबसे प्रमुख जो है वो वेटलैंड है, आर्द्र भूमि है और ये सबसे बड़ा ठिकाना है साइबेरियन पक्षियों का। और आपको मैं बताते चलूं कि यही झील अगर किसी दूसरे राज्य में रहता तो उस राज्य का एक प्रमुख पर्यटन क्षेत्र रहता ये, लेकिन इतनी बड़ी धरोहर होने के बावजूद प्रकृति ने हमें ये धरोहर दिया है, इसके बावजूद जो है ये सबसे पिछड़ा इलाका है और सबसे गरीब इलाका है ये। और सालों भर जो है यहाँ पर केवल मछली पकड़ने का काम होता है और मछली पकड़ने के आड़ में ही यहाँ पर जो प्रवासी पक्षी हैं उनका शिकार होता है। हालांकि भारत सरकार ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। 2016 में ये जो झील क्षेत्र है ये नोटिफाइड किया गया और जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसे सौंप दिया गया इसे, लेकिन नहीं यहाँ पर एक यहाँ बोर्ड लगा हुआ है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का और ना ही उनके नुमाइंदे जो हैं यहाँ पर आते हैं, नहीं यहाँ किसी पर यहाँ पर किसी प्रकार का रिसर्च होता है, नहीं इन्वेस्टमेंट होता है और न ही टूरिस्ट प्लेस के रूप में डेवलप करने का प्रयास किया जाता है। अगर हम बात करें भरतपुर राजस्थान के घाना नेशनल पार्क का जो पक्षी अभ्यारण्य है, उसी तर्ज पे ये क्षेत्र है, उतना ही बड़ा है और एक मायने में उससे ज़्यादा जो है यहाँ संसाधन है। यहाँ पर वैसी परिस्थितियाँ ज़्यादा हैं जिससे यहाँ पर ज़्यादा पक्षी आ सके। लेकिन आप ये देख सकते हैं कि पूरा इलाका जो है काफ़ी पिछड़ा हुआ इलाका है और यहाँ पर जो है अंग्रेजी ज़माने में जो बाबू हुआ करते थे वो यहाँ पर शिकार के लिए आते थे, पक्षियों का शिकार करते थे, मछली पकड़ते थे और यहाँ पर बस मनोरंजन करते थे। अभी जो ये इलाका है पूरी तरह से बीहड़ बना हुआ है और इस पर राज्य सरकार कोई ध्यान नहीं देती है और न ही डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इसे डेवलप करने का प्रयास किया जाता है। अगर ये सब धरोहर यहाँ पर डेवलप किया जाए, मैंने आपको पहले भी वीडियो में दिखाया था कि मोतिहारी के गांधी जी से जुड़ा हुआ, गौतम बुद्ध से जुड़ा हुआ, फिर से आपको जॉर्ज ऑरवेल से जुड़ा हुआ और सम्राट अशोक से जुड़ा हुआ बहुत सारे ऐतिहासिक धरोहर हैं, प्राकृतिक धरोहर हैं। इसे डेवलप किया जाए तो ये इलाका जो है ये यहाँ पर बहुत बड़ा टूरिस्ट हब हो सकता है। सालों भर इस झील में जो है जो प्राकृतिक प्रकृति है, अपना जो रंग दिखाना जो कहते हैं वो दिखाते रहती है। यहाँ पर अक्टूबर से पक्षियों का कलरव आप सुन सकते हैं। जो लालसर है, चकवा है, फिर से जो सारस होते हैं जो कि साइबेरिया के बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, वो यहाँ पर विचरण करते हैं, प्रजनन करते हैं, अंडे देते हैं, उनके बच्चे बड़े होते हैं तो वो जगह को छोड़ के जाते हैं। लेकिन यहाँ पर लोग, कुछ लोग बता रहे हैं कि ज़्यादा शिकार होने के कारण जो पक्षियों की तादाद जो थी, जो पहले लाखों में हुआ करती थी, अब 30 से चालीस हज़ार हो गई है। क्योंकि पक्षी जो होते हैं वो काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, उनके साथ अगर कहीं भी एक बार बुरा व्यवहार हो गया तो वो उस जगह पर दोबारा जाना नहीं चाहते हैं। वैसा ही हाल ये सरोत्तर झील का रहा है। यहाँ पर शिकार जम के हुआ है और ऐसी सूचनाएं मिलती है कि यहाँ मछली पकड़ने की आड़ में जो है वो पक्षियों के शिकार के लिए जाल लगाए जाते हैं और चोरी चुपके जो है यहाँ से जो प्रवासी पक्षी हैं उनको पकड़ा जाता है और उन्हें बहुत ही महंगे दामों पर बेचा जाता है। और ख़रीदार भी यहाँ के बहुत फेमस हैं, वो लोग जानते हैं कि जो सरोत्तर झील का जो पक्षी होते हैं, जो प्रवासी पक्षी होते हैं, वो काफ़ी अच्छे होते हैं और वो उसे मुँह मांगी कीमत भी देते हैं। और यही कारण है कि यहाँ के जो लोग हैं, जो शिकारी हैं, वो उसका शिकार करते हैं। हालांकि ये पूरी तरह से गलत है। हमारे साथ हैं डॉक्टर नीरज कुमार, जो कि बताएंगे कि आखिर ये सरोत्तर मन जो है, आखिर इसकी स्थिति इतनी बदहाल क्यों है, सरकार ने आखिर इस पर क्यों नहीं ध्यान दिया और क्या इसकी विशेषता है। तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये जो सरोत्तर झील जो है, ये यहाँ पर कितने पक्षी आते हैं, क्या इस, इसका विशेषता है इसका, और ये बिहार के डेवलपमेंट में कैसे जो है सहायक हो सकता है, इसको बताते हैं आप।
सरोत्तर झील पूर्वी पूर्वी चंपारण जिला का सबसे बड़ा झील होने का इसको गौरव प्राप्त है। यह लगभग 800 हेक्टेयर में फैला हुआ है और इसकी क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो ये 6 किलोमीटर के एरिया में विस्तृत विस्तृत रूप से फैला हुआ है। इस झील यह झील मोतिहारी और लखनऊ नेशनल हाईवे के पास में, रोड के बगल में धनगढ़ा से पाँच छः किलोमीटर है ना अंदर की ओर बसा हुआ है।
हम्म।
इस झील में प्रतिवर्ष विदेशों से माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ भ्रमण के लिए आते हैं और साल के करीब अक्टूबर से लेकर मार्च तक वो प्रजनन और प्रजनन और अपने बच्चों को, चिक्स को राइज़ करके फिर उनको जब वो उड़ने लायक हो जाते हैं तो वापस अपने मूल मूल घर मतलब मूल कंट्री चले जाते हैं जहाँ से वे आए होते हैं।
हम्म।
तो इस पिछले साल मैंने इसका सर्वे किया था तो उसमें लगभग पैंसठ प्रकार के पक्षियों का मैंने सर्वे किया था एक एक से दो दिन के अंदर। तो यह पक्षियों के लिए एक बहुत ही प्राइम स्पॉट है पूर्वी चंपारण जिला का। यह माइग्रेटरी बर्ड्स जैसे कि सार ये common cranes, wagtails, pintails, shovelers, ruddy shelduck, crested pochard, red crested pochard, grebes, ये सब पक्षियाँ यहाँ पे भ्रमण के लिए आती हैं माइग्रेशन माइग्रेटरी पीरियड में और यहाँ पे अंडे देते हैं, प्रजनन करने के बाद अंडे देते हैं और वो अपने चिक्स को राइज करके फिर वो मार्च अप्रैल तक चले जाते हैं यहाँ से। इस
अच्छा, ये बताइएगा डॉक्टर साहब कि ये जो क्षेत्र है इसको घाना की तर्ज पर डेवलप किया जा सकता है नहीं? घाना जो केवलादेव जो है भरतपुर राजस्थान में, क्योंकि वहाँ भी मैं लास्ट ईयर विजिट किया तो इससे कम वेटलैंड है वहाँ पे, और उससे ज़्यादा मेरे ख्याल से ये जो प्राकृतिक जो वातावरण है वो पक्षियों के लिए ज़्यादा ये आकर्षित करने वाला क्षेत्र है।
बिल बिल्कुल, ये राजस्थान का जो केवलादेव नेशनल पार्क है, घाना पक्षी अभ्यारण्य, यह उसी के तर्ज पे इसका भी विकास किया जा सकता है।
तो क्या संभावनाएं हैं यहाँ पर? हम्म,
इस झील में काफ़ी पोटेंशियल है और इस झील को अगर सरकार घाना के तर्ज पे, केवलादेव के तर्ज पे अगर विकसित करे तो यह टूरिस्ट स्पॉट के रूप में और एक रिसर्च सेंटर के रूप में पक्षियों के लिए पूर्वी चंपारण यानी नॉर्थ बिहार में कोई इस तरह का झील है नहीं हम लोग के चंपारण रेंज में जो इतना पोटेंशियल लिए हुए है।
हम्म,
इस झील को हम लोग काफ़ी पोटेंशियल है तो उसको हम लोग उस तर्ज पे विकसित कर सकते हैं। इससे राज्य सरकार को, जिला प्रशासन को इसमें आगे आना चाहिए इसको विकास करने के लिए। यहाँ पे मछली पालन का भी काफ़ी स्कोप है।
हम्म,
यहाँ पे लेटेस्ट टेक्निक के द्वारा अगर मछली पालन किया जाए तो यहाँ के मछुआरों को, यहाँ के जो यहाँ के वैसे परिवार जो केवल अपनी रोजी रोटी के लिए, दैनिक रोजी रोटी के लिए, दो जून की रोटी के लिए जो इस झील पे आश्रित हैं, उनके लिए ये वरदान साबित हो सकता है। इसमें केज कल्चर, पेन कल्चर के द्वारा ये नई टेक्निक्स हैं, एक केज कल्चर हम लोग के लिए, क्योंकि हम लोग के एरिया में ये इस तकनीक पे अभी मछली पालन बहुत कम होता है।
हम्म,
हाल के दिन में एक दो लेक में शुरू हुआ है, लेकिन ये जो है क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा झील है, 800 हेक्टेयर में फैला हुआ है और इसमें काफ़ी पोटेंशियल है और हज़ारों इस झील के किनारे बसे हुए हज़ारों परिवार इस पे आश्रित हैं, उन सब के लिए भी वरदान साबित होगा। इसके अलावा अगर पक्षी अभ्यारण्य यह घोषित हो जाता है इसको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा, तो यहाँ पे विदेशी पर्यटक भी आएंगे, देसी पर्यटक भी आएंगे। एक तरह से ये पर्यटक स्थल के रूप में भी डेवलप किया जा सकता है, इसको विकास किया जा सकता है।
हम्म, डेवलप हो सकता अच्छा, तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर नीरज जी। और मैं आपको बताते चलूं कि बिहार में लगातार जो है रोज़गार की बातें होती हैं और यहाँ कहा जाता है कि रोज़गार के साधन नहीं हैं।
और यहाँ इसी कारण से है कि यहाँ के लोगों को पलायन करके दूसरे राज्यों में जाना पड़ता है। लेकिन बिहार को जो है वो कुछ प्राकृतिक और ऐतिहासिक धरोहर प्राप्त है, जिसको अगर हम डेवलप करें, अच्छे से यूज़ करें, तो ये हज़ारों लाखों लोगों के लिए जीविका का साधन बन सकता है। अब जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि ये जो वेटलैंड है इसे अगर घाना की तर्ज पर विकसित किया जाए तो लाखों लोग डायरेक्टली इनडायरेक्टली इससे बेनिफिट हो सकते हैं और यहाँ पर टूरिस्ट जो है हब बनाया जा सकता है, क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं जिसको देखने के लिए दुनिया भर से लोग जो हैं कितने वीरान में जाते हैं। और ये चंपारण का जो है एक धरोहर है और ये जिला मुख्यालय से आप बताया आपने कि ये जो लखनऊ और जो मुजफ्फरपुर हाईवे है, नेशनल हाईवे 28 जो है, उसके बस किनारे ये स्थित है ये। तो यहाँ पर इसको डेवलप किया जा सकता है और बिहार में रोजगार के जो साधन खोजे जा रहे हैं तो ये विरासत विरासत और जो जो प्राकृतिक धरोहर है उनको हम अगर सही से यूटिलाइज करें तो ये सब चीज़ प्राप्त कर सकते हैं। केवल सरकारी नौकरियों के भरोसे बिहार को ये बिहार के युवाओं को रोज़गार नहीं दिया जा सकता, बल्कि ये सब जो संभावनाएं हैं, ये देख रहे हैं, ये एक संभावना है बिहार के लिए, बिहार के विकास के लिए, बिहार के युवाओं के लिए और बिहार के भविष्य के लिए। तो यहाँ पर इसको डेवलप करने की ज़रूरत है और इसे बर्ड सेंचुरी उसके रूप में डेवलप करने की ज़रूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने तो केवल इस जगह को ले लिया है, लेकिन कोई काम जो है यहाँ पर नहीं होता है, नहीं उसके अधिकारी दिखाई देते हैं, नहीं उसका ऑफिस है, नहीं उसका चेक पोस्ट है, कुछ भी नहीं है यहाँ पर। तो ये ऐसी जो वेटलैंड जो है वो सीमांचल में, फिर से आपको मिथिलांचल में बहुत ज़्यादा हैं। इन सब क्षेत्रों को विकसित करके बिहार को एक टूरिस्ट प्लेस उस इसे डेवलप किया जा सकता है, क्योंकि बिहार में ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर इंडस्ट्री और सरकारी नौकरी के भरोसे ही रोज़गार दिया जा सकता है। तो ये सब संभावनाएं हैं, सरकार को विचार करना चाहिए और काम भी करना चाहिए। फिलहाल हमारी रिपोर्ट ये सरोत्तर झील पूर्वी चंपारण का, जो कि चकिया अनुमंडल में है, वहाँ से हमने किया है और आ, किया है आपको। और बताते चले आपको कि ये एक बहुत ही पोटेंशियल वाला झील है और मुझे पूरा विश्वास है कि राज्य सरकार, जिला प्रशासन इसको डेवलप करने के लिए, संरक्षित करने के लिए ज़रूर कोई प्रयास करेगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल HS BIHAR को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।